सो हाय गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICICI bank के बारे में। Basically ICICI zero balance account हम कैसे ओपन कर सकते हैं, इस वीडियो में आप लोगों को पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। कैसे आप ओपन कर पाओगे आप लोगों को पूरा देखने को मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी क्या है एंड इसका फीचर्स एंड बेनिफिट क्या है आप लोगों को इस वीडियो में पूरा प्रोसेस में बताने वाला हूँ। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहना। इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को मैं समझाऊंगा। अगर गलती हो जाता है तो आप लोगों को वो भी तरीका बताऊंगा कैसे आप इसे सुधार सकते हो या आगे का क्या इंटरफेस आ सकता है या आगे आप लोग कैसे अपना कंप्लीट कर सकते हो। सो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहना। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, हम आ चुका अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पे। इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैं प्रोवाइड कर रखा है। सिंपल सा यहाँ पे आओगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। बेसिकली आपका ये अकाउंट है mine savings account देखने को मिल जाएगा। नीचे में आप स्क्रॉल करोगे तो इसके भाई फीचर्स एंड बेनिफिट के बारे में बताया गया है। एंड इससे नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को फ्री ईमेल स्टेटमेंट एंड पाँच आपका एटीएम यहाँ पे विड्रॉ दिया गया है। फ्री में आप कर सकते हो, किसी भी एटीएम विड्रॉ से आप कर सकते हो। पाँच से ज़्यादा आप करोगे तो आप लोग को हो सकता है इसका चार्जेस भी देना पड़ सकता है। बाकी नीचे में आप यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो इसके बारे में यहाँ पे आप लोगों को बताया गया है। टोटल आप लोग का पेपरलेस रहेगा। यहाँ पे आप लोगों को डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड नहीं है, मतलब कि online आप कर सकते हो, ऑफलाइन आप लोगों को जाने की जरूरत नहीं है। अकाउंट ओपनिंग पेज पे उसके बाद यहाँ पे आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड का डिटेल देके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपके देख लीजिए इंस्टा सेव मिनी अकाउंट का यहाँ पे बताया जाएगा, रेडी हो जाएगा। सो कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। बाकी इसके नीचे में यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है, जैसे कि इसका डेबिट कार्ड के बारे में माइन प्रीमियम अगर आप लोगों को मिलता है तो पाँच सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी आप लोगों को फील करना पड़ेगा। अगर आपका मिनी रेगुलर डेबिट कार्ड अगर आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पे नॉर्मल डेबिट कार्ड रहेगा प्लस आपका यहाँ पे जीएसटी रहेगा। ये सब आप रीड कर सकते हो। यहाँ पे कैशबैक वगैरह इसमें आप लोगों को नहीं मिलेगा, इसमें आप लोगों को मिल जाएगा। अगर माइन प्रीमियम अगर रहेगा आपका डेबिट कार्ड तो इसमें आप लोगों को वन परसेंट कैशबैक मिलता रहेगा, लेकिन इस वाले में रहेगा मिनी रेगुलर में रहेगा, इसमें आप लोगों को नहीं मिलेगा। बाकी ये मर्चेंट आप देख सकते हो, इन सब पे आप पेमेंट वगैरह कर पाओगे। एंड इसके नीचे और स्क्रॉल करोगे तो इसके बारे में यहाँ पे सब कुछ बताया गया है। बाकी इसमें आप लोग को हर एक फीचर्स प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि आपका mobile banking, internet banking, everything आप लोग को देखने को मिल जाएगा। कैसे एक्टिवेट करना है आप लोग को वो भी वीडियो देखने को मिल जाएगा। बाकी इसमें यह भी बताया गया है कि यहाँ पे आप अपना फुल केवाईसी कर सकते हो। प्लस आप लोग को यहाँ पे अपना फुल केवाईसी करने के लिए video kyc का फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। जो बहत्तर घंटे के अंदर आप अपना अकाउंट ओपन करते हो उससे बहत्तर घंटे के अंदर अपना video kyc कर सकते हो। अगर बहत्तर घंटे कंप्लीट हो जाता है फिर आप लोगों को ब्रांच में विजिट करना पड़ेगा ना। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए बताया जरा आपका वेरिफिकेशन उस आपका यहाँ पे बताया जरा अगर यहाँ पे वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा तो दो लाख तक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बट आपका यहाँ पे मिनी अगर केवाईसी रहता है तो उसका अमाउंट आपको यहाँ पे कम देखने को मिलेगा। प्लस यहाँ पे आपका जो डेबिट कार्ड है, virtual debit card and physical debit card दोनों देखने को मिलेगा। वर्चुअल डेबिट कार्ड सात दिन के अंदर आपके घर पे भाई रिसीव हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे बताया भी गया है physical debit card is send to you courier, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। कोरियर से सेंड कर दिया जाएगा सात दिन के अंदर। अकाउंट जैसी आज ओपन करते हैं तो सात दिन के अंदर आपको घर पे देखने को मिल जाएगा। उसका लिमिट भी यहाँ पे सब कुछ बताया गया कितना आप स्पेंड कर सकते हो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। प्लस यहाँ पे आपका पिन वगैरह यहाँ पे देख लीजिए बताया गया कैसे आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। सो पूरा आप चाहो तो इसे रीड कर सकते हो, जो भाई यहाँ पे था मैंने बता दिया। अब देखिए भाई अप्लाई करने का, तो यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आएगा, इस पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख लीजिए ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर टेन डिजिट का एंड यहाँ पे ईमेल आईडी एंड यहाँ पे आप लोगों को बताया जरा आपका पैन नंबर, पैन नंबर इधर फिल कर देना है। फिर उसके बाद आप लोगों को कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
आपके नंबर पे आपका ओटीपी जाएगा, प्लस आपके ईमेल आईडी पे भी ओटीपी जाएगा, दोनों का ओटीपी आप लोगों को वेरीफाई कर देना है। तो देख लीजिए यहाँ पे आपका ओटीपी आ चुका है, मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा, ओटीपी इधर फिल करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सो, उसके बाद यहाँ पे आपका आधार नंबर पूछा जाएगा, अपना आधार नंबर फिल कर देना है, टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे टिक मार्क कर देना है ना। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है।
तो उसके बाद आगे का यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग का जो पर्सनल डिटेल है वही लिया जाएगा, जैसे कि आप सिंगल हो मैरिड हो वो आप पे डिपेंड करता है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपका ऑक्यूपेशन, आप प्रोफेशनल जॉब करते हो, सैलरी बेसिस पे जॉब करते हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो या डिपेंडेड हो, वो आप पे डिपेंड करता है क्या हो आप, क्या काम करते हो। सो इसमें से आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है। नीचे में यहाँ पे आप लोगों को बताया जा रहा है कौन से भाई आपका जॉब है, गवर्नमेंट है या आप किसी प्राइवेट लिमिटेड में वर्क करते हो या, या किसी ठेकेदार के अंडर में भाई जॉब करते हो या पब्लिक सेक्टर में जॉब करते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। इसमें से आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सैलरी का ऑप्शन आ जाएगा। सैलरी पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप लोग को अपना सैलरी भाई यहाँ पे पूरा फिल कर देना है, एजुकेशन इधर फिल कर देना है। फिर उसके बाद एनुअल रेंज यहाँ पे पूछा जा रहा है, आपका एनुअल रेंज कितना बन जाता है, तो यहाँ पे काफी ज्यादा कम रहेगा तो इस पर क्लिक कर देना, अप टू पांच लाख के अंडर में मिल जाएगा। एंड उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आगे का इंटरफेस में आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट टाइप पूछा जा रहा है। सो आधार कार्ड हमने दिया था एंड आपका आधार कार्ड का यहाँ पे लास्ट का जो फोर डिजिट है वो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए चॉइस your nominee के यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपल सा, अगर आप अपने फादर का यहाँ पे नॉमिनी करना चाहते हो सो यहाँ पे नॉमिनी आ जाएगा, अदरवाइज आपको नॉमिनी इसमें ऐड नहीं करना, सो यहाँ पे कर सकते हो विदाउट नॉमिनी। एंड यहाँ पे आपका फादर का नाम आ जाएगा, मदर का नाम इधर फिल कर देना है। एंड नीचे में यहाँ पे आपका ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ जाएगा, किस कंपनी में आप वर्क करते हो। एंड यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस पूछा जा रहा है। एंड उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सेल्फ एम्प्लॉयड पे अगर आप कर रहे हो तो आपके यहाँ पे बिजनेस का नाम एंड आपका बिजनेस का एक्सपीरियंस पूछा जाएगा, कितने सालों से आपका बिजनेस है, वो आप पे डिपेंड करता है। अदरवाइज यहाँ पे चलिए हम अपना नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं, सो यहाँ पे देख लीजिए फादर के नाम के आगे नॉमिनी आ चुका है, फादर का नाम यहाँ पे आ जाएगा and nominee date of birth आ जाएगा। एंड नीचे में भी यहाँ पे आपका देख लीजिए मदर का अगर नॉमिनी यहाँ पे बनाना है तो मदर का यहाँ पे नाम फिल कर देना है, मदर का यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सो मैं यहाँ पे भाई फादर को नॉमिनी में ऐड करना चाहता हूँ, सो इस पर क्लिक कर दूंगा एंड यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को बताया जरा आपका परमानेंट एड्रेस, जैसे कि आधार कार्ड में जो एड्रेस आएगा वो देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे आपका पिन कोड, स्टेट वगैरह ये सब सेलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे आप लोगों को बताया जरा आप इंडिया में अपना टैक्स पे कर रही हो, इस एड्रेस पे आप रह रहे हो, सो यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना, यस हम इंडिया में भाई टैक्स पे करते हैं। अदरवाइज आप नहीं करते नो पे कर सकते हो। आपका यहाँ पे बताया जरा communication address and permanent address बिल्कुल सेम है, सो यस हमारा बिल्कुल सेम है। एंड उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। एक बात आप लोगों को यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, यहाँ पे बताया जरा है प्लेस सिटी ऑफ बर्थ, आपका जन्म कौन से सिटी में हुआ वो इधर फिल कर देना है। एंड video kyc में ये भाई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, सो ये आप लोगों को केयरफुल भाई इधर फिल करना पड़ेगा, ये बात आप लोग ध्यान में रखना, video kyc में ये पूछा जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे आगे का कुछ इस तरह का इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे बताया जरा your digital account request can not be processed, please visit. आपको यहाँ पे ब्रांच में विजिट करने के लिए बताया जा रहा है, जो आपका नियरेस्ट ब्रांच है उसमें आप विजिट कीजिए।
या आप किसी भी ब्रांच में जाकर विजिट कर सकते हो, बोल सकते हो कि मेरा अकाउंट यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा, मैं अपना ये अकाउंट ओपन करना चाहता हूँ। बेसिकली मैंने यहाँ पे सारा प्रोसेस ठीक किया था, लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है। काफ़ी टाइम से मैं ट्राई कर रहा हूँ। आप लोगों ने देखा कि मैंने दो तीन बार भाई फ़ोन भी अपना चेंज किया, कभी आप लोग को इस फ़ोन में, कभी इस फ़ोन में ट्राई करके मैं पूरा देख चुका हूँ। सेम यही प्रोसेस आ रहा है, सेम यही प्रॉब्लम आ रहा है, पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, किस रीजन से हो रहा है, मेरे को भी समझ में नहीं आया। एनीवे अकाउंट ओपन करना है तो ब्रांच में एक बार जाके हम फॉर्म भर के दे देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। बाकी आप इसका सब सर्विस ले सकते हो, सब सर्विस आप इसे यूज कर पाओगे। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका आगे का क्या इंटरफेस रहेगा, आप लोगों का माइंड में यही क्वेश्चन रहेगा। सो देखो आपका ईजी प्रोसेस है, अगर इसका आगे नेक्स्ट स्टेप आ जाता है तो आप लोग को वहां पे अकाउंट नंबर शो कर दिया जाएगा एंड video kyc के लिए पहले आप लोगों को किया जाएगा। सो video kyc में आप लोग को अपना शेड्यूल भाई सेलेक्ट कर लेना, कब आप अपना video kyc करना चाहते हो। एंड video kyc का टाइमिंग रहता है सुबह आठ बजे से लेकर रात को आठ बजे तक आप अपना video kyc कर सकते हो। Video kyc में आप लोग को भाई PAN card, Aadhaar card and plus आप लोग का जो पैन कार्ड पे सिग्नेचर रहेगा वो आप लोग को भाई video kyc में करके दिखाना पड़ेगा। लाइव आप लोग को शो करना पड़ता है कि आपका सिग्नेचर कैसा है। फिर उसके बाद आपका अकाउंट जो रहेगा वो वेरीफाई कर दिया जाएगा, ट्वेंटी फोर आवर्स का टाइम लगता है। वेरीफाई हो जाने के बाद आप अपने अकाउंट को भाई यूज कर सकते हो। आप इसका वर्चुअल एटीएम जो रहता है उसे भी आप यूज कर पाओगे एंड फिजिकल एटीएम आपके सात दिन के अंदर घर पे डिलीवर कर दिया जाता है। जो इसका welcome kit रहेगा आपके घर पे भाई मिल जाएगा, लेकिन भाई मेरे यहाँ पे अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है, सो इस वजह से मेरे को ब्रांच में विजिट करना पड़ेगा। सो होप आप लोगों को जो मैंने डिटेल दिया, आप लोगों को क्या क्या भरना है पूरा आप लोगों को डाउट क्लियर हो चुका है। सो video आप लोगों को पसंद आए लाइक कर देना है, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना एंड चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं भाई जरूर सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। सो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।